हेलो एवरीवन, मैं pratibha chauhan हमारे यूट्यूब चैनल legal wings में आप सभी का स्वागत करती हूं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन के सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन वाले टॉपिक की। एक ऐसा प्रश्न जो आपसे हमेशा पूछा जाता है इंटरव्यू में भी कि ऐसे कौन से fundamental rights हैं जो सिर्फ और सिर्फ सिटीजन पर अप्लाई होते हैं और ऐसे कौन से फंडामेंटल राइट हैं जो सिटीजन और दो बाहर के व्यक्ति जैसे कि Foreigners उन पर भी अप्लाई होते हैं। तो ये क्वेश्चन जब पूछते हैं तो हम क्या करते हैं, अपना सर पकड़ के बैठ जाते हैं, क्योंकि ये सब चीज़ें कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी गई हैं, लिखी हुई है, लेकिन हमारे पास एक प्रॉपर लिस्ट नहीं होती है एक जगह पे। ठीक है, जैसे आईपीसी में कितने ऑफेंसेस ऐसे हैं जिनमें डेथ पनिशमेंट दिया जाता है, वो आईपीसी में लिखा हुआ है, लेकिन हमारे पास एक लिस्ट नहीं है। तो हमारा काम क्या है, आपको जो कंफ्यूजन वाले टॉपिक्स हैं उनसे बचाना और आपकी राह को आसान करना। तो इसीलिए हम ये वीडियो लेकर आए हैं। तो इस वीडियो में सबसे पहले हम देख लेंगे उन आर्टिकल्स को जो दोनों पर अप्लाई होते हैं। दोनों पर अप्लाई होने वाले जो आर्टिकल हैं वह है आर्टिकल नंबर 14। सबसे पहले आप ये देखिएगा, इन सभी आर्टिकल को मेरे वीडियो खत्म होने के बाद जब आप चेक करेंगे तो वहां पर लिखा हुआ है पर्सन, ठीक है, सब साफ साफ लिखा हुआ है। जैसे 21 में लिखा हुआ है no person shall be deprived, ठीक है, तो वहां पर्सन वर्ड यूज लिया हुआ है एक्सप्रेसली। देखिए आर्टिकल 14 के बाद आता है 20, 21, 21 ए, 22, 23, ठीक है, 24, 25, 26, 27 और 28। ये सभी आर्टिकल्स, ये सभी आर्टिकल्स किस पर अप्लाई होते हैं, सिटीजन पर भी अप्लाई होते हैं और मतलब पर्सन वर्ड यूज है यहाँ पर, ठीक है। तो उसके अंदर कौन आते हैं, दोनों आ गए, सिटीजन भी जो नागरिक हैं यहाँ के और जो Foreigners हैं उन पर भी, बट ये एलियन एनिमी पे अप्लाई नहीं होते, याद रखिएगा। एक आर्टिकल यहाँ पर मिस हो गया है, वो है आर्टिकल नंबर 18, एबॉलिशन ऑफ टाइटल। ये भी पर्सन पर एज वेल एज सिटीजन, दोनों शब्द यूज गए, दोनों शब्द यूज लिए गए हैं इस आर्टिकल में, तो ये दोनों पर अप्लाई होने वाला आर्टिकल बन जाता है। नेक्स्ट आता है हमारे पास बचे हुए, तो आपको समझ में तो आ ही गया होगा कौन से बच गए, फिर भी हम एक बार यहाँ देख लेते हैं कौन से आर्टिकल्स हैं जो दोनों पर अप्लाई नहीं होते, सिर्फ और सिर्फ सिटीजन, आपके पास नागरिकता होनी बहुत जरूरी है, वह है आर्टिकल 15, 16, 19। 19 के अंदर देखिए, ये मेरी एक ट्रिक वाला वीडियो है जो आपने देखा हो नहीं देखा हो, यहाँ से क्वेश्चन बहुत पूछते हैं, A B B C D में कौन सी है, सीक्वेंस पूछ लेते हैं, तो वो भी अगर वीडियो आपने नहीं देखा तो मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में, मैं आपके लिए बना दूंगी। आर्टिकल 29 जो है और आर्टिकल 30, ये सभी आर्टिकल्स जो हैं किस पर अप्लाई होते हैं, ओनली एंड ओनली सिटीजन, आपके पास नागरिकता होनी बहुत ज़रूरी है। इस चीज़ को याद करने के लिए देखिए, एक तो लिस्ट आ गई, फिर भी कंफ्यूजन हो रहा है तो आपको क्या करना है, ऐसे याद रख लो, 15, 16, 19, 29, तो आपको इससे क्लियर हो जाएगा 15, 16, 19, 29 ये किस पर अप्लाई होते हैं, सिटीजन पर, तो बाकी की बची हुई किस पर अप्लाई होती हैं, दोनों पर। और याद रख लेना जो सिटीजन पर अप्लाई होने वाली है ये 9 9 वाली, देखिए जिसमें नौ आ रहा है इसमें भी नौ आ रहा है ना, तो ये सिर्फ और सिर्फ सिटीजन पे है। नो नो, भारत के नागरिक ही मना कर सकते हैं भारत का कानून नहीं मानने से, ठीक है। भारत बाहर के लोगों को तो क्या करना पड़ता है, मानना पड़ता है, उन्हें वापस जाना है कि नहीं जाना अपने देश, है ना। तो घर के लोग ही क्या करते हैं, जिद करते हैं, ज़बरदस्ती करते हैं, बाहर के लोग तो चुपचाप आके बैठते हैं, ठीक है। तो नो नो मतलब नाइन जिसमें आएगा वो किस पर अप्लाई होते हैं, ओनली एंड ओनली सिटीजन पर अप्लाई होते हैं। तो आप देखिए कहीं भी इसमें दूसरी वाली लिस्ट जो है जो दोनों पर अप्लाई होती है उसमें नाइन नहीं है, fourteen twenty twenty one nine है कहीं नहीं है। नाइन किसमें आ रहा है, इसमें आ रहा है, उन्नीस और उनतीस, तो ये दो पकड़ लो, और पंद्रह सोलह, एक है ये छुआछूत वाला और एक ये सोलह में नौकरियों वाला। तो नौकरी तो रिजर्वेशन पहले अपने घर के लोगों को देंगे कि नहीं देंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद आ जाएगी, पंद्रह सोलह उन्नीस उनतीस ये दो पकड़ लेना, बाकी के बचे हुए सबके लिए सबको छूट है, ठीक है। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और इसी तरह के वीडियोस को देखने के लिए, जानने के लिए इस तरह की इन्फॉर्मेशन को हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हमारा फेसबुक पेज भी है legal wings के नाम से, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। कई बार आपको यहाँ पर मोबाइल में होता है ना नोटिफिकेशन नहीं आया तो वहाँ पर मिल जाएगा। और टेलीग्राम चैनल भी आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम सेम legal wings से ही है। टेलीग्राम पर आपके लिए पीडीएफ, नोट्स, सम क्वेश्चंस और भी किसी तरह की इमेजेस इन्फॉर्मेशन होती है वो सब वहाँ पर अवेलेबल हो जाती है, अपडेट हो जाती है। Thank you so much.